तो दोस्तों ये है Boult Crown Smartwatch और आज का हमारा टॉपिक है Boult Crown Smartwatch को अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कैसे करते हैं, Link कैसे करते हैं और Pair कैसे करते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या, सिंपल सबसे पहले अपने स्मार्ट वॉच को ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद आपका जो वॉच का जो इंटरफेस है वो कुछ इस टाइप से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप सबको क्यू आर कोड मिल जाएगा जो कि बोल्ट फिट एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बारे में होगा। तो इससे आप अपने मोबाइल में बोल्ट फिट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जैसे कि हमने अपने मोबाइल में ऑलरेडी कर रखा है। तो यहाँ पे हमें ओपन वाले ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करके इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस आएगा वो कुछ इस टाइप से आएगा। तो सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल को सेट करना है। तो यहाँ पे आपने अपना gender, date of birth, height, weight सबको यहाँ पे सेट कर लेना है। और यहाँ पे जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे सेट कर रखा हूँ, उसके बाद हमने यहाँ पे राइट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो इंटरफेस आएगा वो कुछ इस टाइप से आएगा। तो यहाँ पे आपको अपने मोबाइल में अलाउ करना है हमें फोटो, मीडिया, फाइल एंड यहाँ पे डिवाइस को, तो इसको हम अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद आपके सामने इंटरफेस ऐसा आ जाएगा, add smart watch to get more than information. तो यहाँ पे टू ऐड डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और उसके बाद हम एप्लीकेशन के यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे टू ऐड है और यहाँ पे वॉच के सेक्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप सबको you have not a link device देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भी ऐड डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो हम सिंपल चाहे इसके ऊपर क्लिक करके हम अपने स्मार्ट वॉच को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हम ऐड डिवाइस के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लोकेशन को एक्सेस करना होगा। तो यहाँ पे हमें इसको अलाउ करना होगा। तो यहाँ पे हम अलाउ वाले बटन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और अब हमारा जो स्मार्ट वॉच है यहाँ पे सर्चिंग में आ जाएगा। और हमारा जो वॉच है ये देखिए बोल्ट वॉच एस बी है, इसका मॉडल नंबर नेम जैसे कि। तो यहाँ पे हम यहाँ पे बोल्ट वॉच एस बी के ऊपर क्लिक कर देंगे और जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारा जो वॉच है वो हमारे मोबाइल के साथ कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे हमें कनेक्टिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमें कुछ सेकंड के लिए वेट करना होगा और उसके बाद यहाँ पे जो हमारा वॉच है वो हमारे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हमारा जो वॉच है वो कनेक्ट होने ही वाला है, कुछ सेकंड का यहाँ पे टाइम लेता है। तो जैसा कि अब हमारा जो वॉच है हमारे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे हमें कनेक्टेड भी शो कर रहा है, बैटरी परसेंटेज भी शो कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे अब हमारा जो वॉच है हमारे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ पेयरिंग का ऑप्शन आ जाएगा, पेयर ऑफ the device. तो यहाँ पे हम पेयर के ऊपर क्लिक कर लेंगे, इससे हमारा जो ब्लूटूथ कॉलिंग फीचर है वो एनेबल हो जाता है। अब हमारा वॉच जो है वो हमारे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो चुका है, लेकिन हमारे वॉच में जो ये क्यू आर कोड का ऑप्शन है वो रिमूव नहीं हुआ और यहाँ पे हमारा कोई ऑप्शन भी नहीं आ रहा। किसी भी बटन को प्रेस करने के बाद आप देखोगे कि इसमें जो हमारा ये क्यू आर कोड का ऑप्शन होता है वो हटता नहीं, यानी कि हमारा जो वॉच है वो लॉगिन नहीं हो पा रहा है या इसमें किसी भी तरह का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपल आपको अपने वॉच को एक बार रिबूट कर लेना होगा, यानी कि रीस्टार्ट। तो यहाँ पे हम इस बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो यहाँ पे हमें रिबूट का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे हम रिबूट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेंगे और क्लिक करने के बाद इसको हम कंफर्म कर देंगे। तो अब हमारा जो वॉच है वो ऑटोमेटिक ऑफ होके ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें कुछ सेकंड के लिए और वेट करना होगा और कुछ सेकंड वेट करने के बाद हमारा जो वॉच है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो वॉच है वो ऑन होने ही वाला है। तो यहाँ पे हम कुछ सेकंड के लिए वेट कर लेते हैं और यहाँ पे हमें बोल्ट का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। अब हमारा जो वॉच है वो ऑन हो चुका है और ऑन होते ही आपका जो वॉच है आपके मोबाइल के साथ कनेक्टेड शो करेगा। तो यहाँ पे आपका जो वॉच है वो अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ से आप अपने वॉच में जो भी सेटिंग वगैरह वो आप ईजिली तरीके से कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप सबको Boult Crown smartwatch से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।